हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल eduhumsafar, सफर सफलता की ओर। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग Bihar daroga का जो वैकेंसी हाल ही में जो आने वाली है 2000 प्लस वैकेंसी, उसी के लिए यह रुक्मणी प्रकाशन द्वारा वॉल्यूम वन जो कि यह क्वेश्चन बैंक निकाला गया है, जो कि इसमें कुल 19 क्वेश्चन बैंक दिया गया है, जो कि इसमें 2008 से लेकर 2024 तक क्वेश्चन को शामिल किया गया है, जो कि आज हम आपको देखने वाले हैं, जो कि 2008 का क्वेश्चन पेपर होगा। इसे आप सभी जरूर देखिएगा, इससे आपको पता चल पाएगा कि Bihar daroga का जो क्वेश्चन जो होता है उसमें किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है और हर बार जब एग्जाम पूछता है तो किस टाइप का उसमें परिवर्तन होता है, तो उससे आपको आगे भी परिवर्तन जो करेगा वो आपको पता चल पाएगा। तो इस वजह से प्रीवियस क्वेश्चन पहले स्टार्ट किए हैं, जो कि इसे कंप्लीट कराने के बाद उसके बाद इसमें प्रैक्टिस सेट भी स्टार्ट करेंगे, जो कि इसमें देख लेते हैं। आज पहला देख लेते हैं सेट नंबर एक, जो कि यह जो क्वेश्चन जो है तेईस चार दो हज़ार आठ को क्वेश्चन पूछा गया था, उसी को कवर करेंगे, जो कि इसका पीडीएफ जो है आप पाने के लिए मेरे टेलीग्राम या Whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन है जिसे जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। तो चलिए दोस्तों, आज क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जो कि bihar police अवर निरीक्षक जो कि एसआई जो है इसका पीटी परीक्षा जो है 2008 में जो पेपर कराया गया था उसका पहला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या देगा। तो जो कि पहला क्वेश्चन जो दिया गया है, जो कि दिया गया कि भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है। बताना आपको कि महान्यायवादी जो होते हैं उनकी नियुक्ति जो होती है भारत में किसके द्वारा किया जाता है, तो यह जो किया जाता है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि महान्यायवादी जो होते हैं भारत सरकार के प्रथम विधिक अधिकारी होते हैं। याद रखिए, क्वेश्चन पूछ देगा कि भारत के प्रथम विधिक अधिकारी कौन होते हैं भारत सरकार के, तो वह जो होते हैं महान्यायवादी होते हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, यह है कि भारत के राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपते हैं, तो यह भारत के राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र जो सौंपते हैं वो उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं। वही उपराष्ट्रपति किसे अपना त्याग पत्र देते हैं, तो यह जो है राष्ट्रपति को देते हैं। तो याद रखिएगा ये इनको देते हैं और ये इनको देते हैं। वैसे ही लोकसभा में पूछा जाता है कि लोकसभा अध्यक्ष जो है वह किसे अपना त्याग पत्र देते हैं, तो लोकसभा अध्यक्ष जो होते हैं उपाध्यक्ष को देते हैं, उप लोकसभा अध्यक्ष को। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि उप लोकसभा अध्यक्ष जो होते हैं वो किसे देते हैं, तो वह जो होते हैं लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा क्योंकि इससे बार बार क्वेश्चन जो है पूछता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है, तो उस समय यहाँ जो क्वेश्चन 2008 में पूछा गया था उस समय वर्तमान जो होते हैं राष्ट्रपति जो होते हैं वह प्रतिभा पाटिल थे। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि श्रीमती प्रतिभा सिंह पाटिल जो थी भारत के दो राष्ट्रपति जो थी वो 2007 में बनी थी, जो कि यह कब से कब थी, तो 2007 से 2012 तक यह बनी थी, जो कि उस समय यह 2008 में क्वेश्चन पूछा गया था। वही क्वेश्चन पूछा गया कि वर्तमान में कौन राष्ट्रपति हैं, तो वर्तमान में राष्ट्रपति जो है पंद्रहवें क्रम के वह राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हैं, जो कि यह जो है भारत के प्रथम आदिवासी राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं है कि भारत के तेईसवें सेना प्रमुख कौन बने हैं? तो भारत के तेईसवें सेना प्रमुख ये भी जो 2008 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो उस समय जो थे वो दीपक कपूर थे। इसका जो आंसर जो हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा। वही वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में जो है उनतीसवें हैं, जो कि उनतीसवें कौन बने हैं? तो उनतीसवें थल सेना अध्यक्ष जो बने हैं मनोज पांडे बने हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन रहे हैं? बताना आपको कि इसमें से भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन रहे हैं। तो देख लेते हैं यहाँ जो दिया गया कि आर सी लाहोटी, जो कि आर सी लाहोटी जो थे 2004 से 2005 तक भारत के मुख्य न्यायाधीश रहे थे। फिर आगे देखा के एन सिंह, जो कि के एन सिंह जो थे या भारत के मुख्य न्यायाधीश जो थे यह उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में बने थे। जो कि यही क्वेश्चन पूछ रहेगा कि सबसे छोटा कार्यकाल किनका था, तो सबसे छोटा कार्यकाल जो था वो के एन सिंह का ही था। फिर आगे दिया है के जी बालकृष्णन, जो कि के जी बालकृष्णन जो थे 2007 से 2010 तक भारत के मुख्य न्यायाधीश थे। वही क्वेश्चन यहाँ दिया जो कि उपयुक्त में से सभी, तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, सभी जो है मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश जो है पचासवें क्रम के हैं, जो कि इनका नाम जो है डी वाई चंद्रचूड़ है, जो कि नौ नवंबर 2022 को यह शपथ लिए थे। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया एक राज्य मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है, तो राज्य मंत्री परिषद जो उत्तरदायी जो होता है वह विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है, तो विधानसभा का कार्यकाल जो होता है पांच वर्ष का होता है, किंतु विशेष परिस्थिति में राज्यपाल का यह अधिकार है कि इसे पूर्व भी इसे विघटित या भंग कर सकता है। वही क्वेश्चन पूछ रहेगा कि विधानसभा का सत्रवासान जो होता है उसका आदेश किसके पास दिया जाता है, किसके द्वारा दिया जाता है, तो यह जो दिया जाता है राज्यपाल के द्वारा दिया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं दिया है कि बिहार में पुल सड़क निर्माण के लिए सरकार ने किस कंपनी के साथ अनुबंध किया है, तो यह जो अनुबंध जो किया गया वो तांतिया कंस्ट्रक्शन के साथ। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन जो है 2008 में पूछा गया था। तो यह जो है जून 1975 ईस्वी में भारतीय कंपनी अधिनियम 1956 के तहत या बिहार राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड का गठन किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला अग्रणी है। यहाँ बताना है आपको जूट उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पे है, तो यह जो है वो पूर्णिया है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछेगा कि जूट के उत्पादन में राज्य प्रथम स्थान पे कौन सा है, तो यह राज्य जो है वो पश्चिम बंगाल है। याद रखिएगा, ये सब क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। आगे देखते हैं दिया है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में बाबू कुंवर सिंह ने बिहार के किस क्षेत्र में नेतृत्व प्रदान किए थे, तो यह जो नेतृत्व जो प्रदान जो किए थे वो आरा के जगदीशपुर क्षेत्र में। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं दिया एक नव निर्मित नालंदा विश्वविद्यालय के विजिटर कौन बने गए थे? तो ये नालंदा विश्वविद्यालय जो था इसके विजिटर जो बनाए गए थे वो एपीजे अब्दुल कलाम को, जो कि उस समय एपीजे अब्दुल कलाम को ये नालंदा विश्वविद्यालय के विजिटर बनाए गए थे। इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा, जो कि इन्होंने विजिटर पद से 2011 में त्याग पत्र दे दिए थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं दिया है कि बिहार में लगभग कितने क्षेत्र पर कृषि कार्य होता है? तो यह कृषि कार्य जो होता है यह होता है साठ प्रतिशत क्षेत्र पे। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं दिया है कि भारत के महानवादी को कौन हटा सकता है? बताना आपको भारत के महानवादी जो होते हैं जिनकी चर्चा किस अनुच्छेद में किया गया, तो यह जो किया गया अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया, जिसे किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो देख लेते हैं, पहले देखिए राष्ट्रपति दिया गया, उसके बाद राज्यपाल दिया गया, उसके बाद मुख्य न्यायाधीश दिया गया, उसके बाद लोकसभा अध्यक्ष दिया गया है। तो महानवादी को हटाने का जो शक्ति जो है राष्ट्रपति के पास होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि यह क्या होता है, तो यह संसद के किसी भी सदन के सदस्य न होने पर भी महानवादी संसद की बैठक में भाग ले सकते हैं। आगे देखते हैं दिया है कि बिहार की कितने प्रतिशत साक्षरता दर 2001 की जनगणना के अनुसार है? तो 2001 की जनगणना के अनुसार जो हो जाएगा वो हो जाएगा सैंतालीस पॉइंट पाँच तीन प्रतिशत है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि 2011 के जनगणना के अनुसार कितना है, तो 2011 की जनगणना के अनुसार इकसठ पॉइंट आठ जीरो प्रतिशत है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि ध्यानचंद्र किस खेल से संबंधित खिलाड़ी रहे हैं, तो यह ध्यानचंद्र का संबंध जो था यह हॉकी से था। इन्हें हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि इन्हीं के जन्म दिवस पे हर साल उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। आगे देखते हैं दिया है कि शेर शाह के बचपन का नाम क्या था, तो शेर शाह के बचपन का नाम जो था वो फरीद था। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि यह शेर शाह जो थे वो सूर साम्राज्य के संस्थापक अफगानी शेर शाह सूरी थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं दिया है कि भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था, तो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना जो किया गया था यह अठारह सौ पचासी ईस्वी में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि किसके द्वारा किया गया था, तो यह जो किया गया था ए ओ ह्यूम द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि इसकी प्रथम बैठक कहाँ पे किया गया था, तो इसकी प्रथम बैठक जो है गोकुला दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज जो बंबई में है वहां पे किया गया था। वही कांग्रेस के प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था, तो प्रथम अध्यक्षता जो है वह डब्ल्यू सी बनर्जी के द्वारा किया गया था, जो कि इसमें कुल कितने सदस्य भाग लिए थे, तो इसमें कुल बहत्तर सदस्य भाग लिए थे। आगे देखते हैं दिया है कि व्यापकत्व का सिद्धांत, जो कि इसी को और किस नाम से जाना जाता है, इसे अंग्रेजी में डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स कहा जाता है, जो कि इसके संबंधित कौन रहा है, तो इससे संबंधित जो रहे हैं वो लॉर्ड डलहौजी रहे हैं। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि अब व्यापकत्व का सिद्धांत या डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स का यह सिद्धांत क्या था, तो यह जो सिद्धांत जो था इसके तहत अंग्रेजी साम्राज्य में राज्यों का विलय किया जाता था। जो कि क्वेश्चन ये भी पूछ रहेगा कि इस नीति के तहत सर्वप्रथम किस राज्य को शामिल किया गया था या विलय किया गया था, तो यह जो किया गया था सतारा राज्य को अठारह सौ अड़तालीस, डेट आप लोग याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार पूछता है, उन्नीस सॉरी अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में सतारा को प्रथम बार शामिल किया गया था। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि व्यापक सिद्धांत को समाप्त किसके द्वारा किया गया था? तो यह जो किया गया था लॉर्ड कैनिंग के द्वारा यह समाप्त कर दिया गया था। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि भारत का प्रथम वायसराय कौन बने थे? तो भारत के प्रथम वायसराय जो बने थे वह लॉर्ड कैनिंग बने थे। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि लॉर्ड कैनिंग जो थे वो अंतिम गवर्नर जनरल थे, वही ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन नियुक्ति भारत के प्रथम वायसराय थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। क्योंकि इनके काल में प्रमुख घटना कौन सी घटित हुई थी? तो इनके कार्यकाल में प्रमुख घटना जो थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था। आगे देखते हैं दिया है कि ट्राई ब्रेकर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो यह ट्राई ब्रेकर जो शब्द जो है, यह जो संबंध जो है वो देख लेते हैं। पहले देखिए टेनिस जो कि नहीं है, अगला दे फुटबॉल जो कि है, अगला दे हॉकी जो कि हॉकी से भी है, तो बी और सी दोनों हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो प्राचीन जो नालंदा विश्वविद्यालय जो था इसके संस्थापक जो थे वह कुमार गुप्त प्रथम थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि नालंदा विश्वविद्यालय जो था प्राचीन भारत में उच्च शिक्षण का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण और विख्यात केंद्र था। वही क्वेश्चन पूछ रहा है, यहाँ दिया धर्मपाल, जो कि धर्मपाल किसका उद्घाटन किए थे या स्थापना किए थे? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना जो है धर्मपाल द्वारा किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि मुंगेर निम्नलिखित में से किसकी राजधानी थी? तो मुंगेर जो राजधानी जो थी वह मीर कासिम की थी। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि मीर कासिम जो थे इन्होंने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किए थे। आगे देखते हैं, दिया है कि गुरु गोविंद सिंह की माता का नाम क्या था? तो गुरु गोविंद सिंह जो थे इनके माता का नाम जो था देख लेते हैं, पहला देखो बीबी जयला जो कि नहीं है, अगला रानी दीदा जो कि ये भी नहीं था, तथा अगला काजरी देवी जो कि ये भी नहीं था, तो इनमें से कोई नहीं। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन है वही क्वेश्चन पूछ रहा है गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो इनका जन्म जो था 22 दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को पटना सिटी में हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म कहाँ हुआ था? तो यह फणीश्वर नाथ रेणु जो है इनका जन्म जो हुआ था वो पूर्णिया में हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यह हिंदी भाषा के एक प्रसिद्ध साहित्यकार और उपन्यासकार थे। आगे देखते हैं, दिया है कामायनी पुस्तक रचयिता कौन थे? बताना आपको कामायनी जो पुस्तक जो लिखा गया वो किसके द्वारा लिखा गया है? यह जो लिखा गया जयशंकर प्रसाद द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि यह कामायनी जो पुस्तक जो है हिंदी भाषा का एक महाकाव्य है, जो कि यह आधुनिक छायावादी युग का सर्वोत्तम और प्रतिनिधि हिंदी महाकाव्य है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन आगे देख लेते हैं, जो कि दिया गया कि अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखा था?
तो यह अर्थशास्त्र पुस्तक जो लिखा गया था वह कौटिल्य द्वारा लिखा गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि अर्थशास्त्र पुस्तक जो था ये किससे संबंधित है? तो इसका संबंध जो है राजनीतिक और प्रशासन से है। आगे क्वेश्चन एक दिया है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो ये इनकलाब जिंदाबाद का नारा जो दिया गया था वह भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। भाई यहाँ दे सुभाष चंद्र बोस, जो कि सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिल्ली चलो का नारा दिया गया था। वही यहाँ दे महात्मा गांधी, जो कि महात्मा गांधी के द्वारा करो या मरो का नारा या हे राम का नारा दिया गया था। आगे क्वेश्चन एक दिया है बक्सर का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? बताना आपको कि बक्सर का युद्ध जो हुआ था वह किसके किसके बीच हुआ था? तो यह जो हुआ था मीर कासिम और अंग्रेज सेना के बीच में हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि यह युद्ध कब हुआ था? तो यह जो हुआ था सोलह सौ चौसठ ईस्वी में हुआ था, जो कि एक निर्णायक युद्ध था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला दिया है कि बिहार में कुल कितने प्रमंडल है? बताना आपको कि बिहार जो है उसमें कुल कितने प्रमंडल है? तो बिहार राज्य में कुल नौ प्रमंडल है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि बिहार में कुल कितने जिले हैं? तो बिहार में कुल अड़तीस जिले हैं, जो कि अड़तीसवां जिला कौन सा बना था? तो यह जो बना था वह अरवल बना था। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि बिहार में कुल कितने प्रखंड है? तो बिहार में कुल प्रखंड जो है पाँच सौ चौंतीस है। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि बिहार का क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है? तो यह जो क्वेश्चन एक बार पूछा भी गया था तो बिहार का क्षेत्रफल जो है वर्ग किलोमीटर में कितना हो जाएगा? तो यह जो जगह नौ चार एक छः तीन, जैसे बोले वैसे ही याद रखिएगा, क्योंकि ऐसे मोबाइल नंबर की तरह याद कीजिएगा तो आप लोग को आसानी से याद रहेगा। तो चौरानवे एक सौ तिरसठ जो है वर्ग किलोमीटर जो है बिहार का क्षेत्रफल है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं दिया है कि वर्ष 2011 सॉरी एक की जनगणना के अनुसार बिहार का कुल जनसंख्या कितना है? यहाँ दिया गया कि 2001 दिया गया, जो कि 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार जो है इसकी कुल जनसंख्या कितनी है? तो इसकी जनसंख्या जो है ये भी मोबाइल नंबर की तरह याद रखिएगा, याद रखिएगा आठ अट्ठाईस अठहत्तर सात सौ छियानवे है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा, यहाँ एक दिया गया था, यहाँ 2000 अगर 11 दे देता तो 2011 के अनुसार कितना है? तो 2011 के अनुसार जो है दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन है। ऐसे ही करके याद रखिएगा तो आप लोग को याद रहेगा, क्योंकि इसका कितना है तो ये 2011 के अनुसार दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन है। वही 2001 के अनुसार जो है आठ अट्ठाईस अठहत्तर सात सौ छियानवे है। तो इसका जो पूछा था 2001 के अनुसार, तो इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में जनसंख्या घनत्व कितना है? तो बिहार में जनसंख्या घनत्व जो है ग्यारह छह है, मतलब एक हजार एक सौ छह है। वही 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना है? तो लिंगानुपात जो है 918 है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया है कि सितारा देवी किस विद्या से संबंधित है? तो यह सितारा देवी का जो संबंध जो था वो लोक नृत्य से है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि पटना हाई कोर्ट की स्थापना कब किया गया था? तो पटना हाई कोर्ट की स्थापना जो किया गया था वह 1916 ईस्वी में किया गया था। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन देखते हैं, बत्तीस नंबर देख लेते हैं, दिया है कि जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर महावीर की मृत्यु कहाँ पे हुई थी? तो यह महावीर स्वामी जो था, इनका मृत्यु जो हुआ था, यह हुआ था पावापुरी में हुआ था। इसका जो आंसर जो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि जैन धर्म के यह अंतिम तीर्थंकर क्रम के किस क्रम के थे? तो यह जो थे वो चौबीसवें तीर्थंकर थे। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनका जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म जो है यह 540 बीसी में 540 ईसा पूर्व में या कुंडल ग्राम जो कि वैशाली में स्थित है वहां पे हुआ था। जो कि इनका बचपन का नाम क्या था? तो इनका बचपन का नाम जो था वर्धमान था। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि भगवान बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। लुम्बिनी कहाँ पे स्थित है? तो लुम्बिनी जो है वर्तमान नेपाल में स्थित है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यह लुम्बिनी में हुआ था, जो कि कब इनका जन्म हुआ था? तो यह जो जन्म जो था पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था। वही क्वेश्चन पूछ रहेगा कि वो बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो बौद्ध धर्म के संस्थापक जो थे भगवान बुद्ध, या इनका नाम जो है गौतम बुद्ध था। वही क्वेश्चन पूछ रहेगा इस इन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो इन्हें एशिया का ज्योति पुंज या लाइट ऑफ एशिया इन्हीं को कहा जाता है। जो कि इन्होंने प्रथम उपदेश कहाँ पे दिए थे? तो इन्होंने प्रथम उपदेश जो है उत्तर प्रदेश के बनारस के सारनाथ में दिए थे, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, वही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि भगवान बुद्ध जो थे इनका मृत्यु कहाँ पे हुआ था? तो इनका मृत्यु जो है वह कुशीनगर में चार सौ तिरासी बीसी में हुआ था। जो कि इस मृत्यु को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, दिया है कि झारखंड देश का कौन सा राज्य है? बताना आपको कि झारखंड का निर्माण जो किया गया था देश के किस क्रम का राज्य के रूप में निर्माण किया गया था? तो यह जो निर्माण जो हुआ था वो अट्ठाईसवें राज्य के रूप में निर्माण किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ देगा कि यह कब निर्माण किया गया था? तो यह जो किया गया था वो पंद्रह नवंबर दो हजार ईस्वी को किया गया था। वही क्वेश्चन पूछ देगा कि उनतीसवां राज्य कौन सा था? तो उनतीसवां राज्य जो था वो तेलंगाना था। लेकिन वर्तमान में कुल कितने राज्य हैं? तो वर्तमान में कुल अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, जो कि इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं बिहार में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो बिहार में लोकसभा सीट की संख्या जो है यह चालीस है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि बिहार में राज्यसभा के सीट कितना है? तो राज्यसभा जो है सोलह सीट है। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि विधानसभा की सीटों की संख्या कितना है? तो विधानसभा जो है वो दो सौ तिरालीस सीट है। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि विधान परिषद कितने सीटों की संख्या है? तो विधान परिषद जो है पचहत्तर है। ये सब क्वेश्चन बार बार पूछता है, इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो मनाया जाता है आठ मार्च को मनाया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं दिया एक बिंबिसार किस वंश के राजा थे? तो यह बिंबिसार जो राजा जो थे वो हर्यक वंश के थे। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि हर्यक वंश के संस्थापक जो थे बिंबिसार मगध की गद्दी पर यह 544 बीसी में चार सौ सॉरी पाँच सौ चौवालीस ईसा पूर्व में किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि भारत में प्रथम सत्याग्रह गांधी जी ने कहाँ शुरू किए थे? तो प्रथम सत्याग्रह जो गांधी जी द्वारा शुरू जो किया गया था भारत में, वो बिहार के चंपारण में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि अब बिहार के जो चंपारण में जो किए थे वो तीन कठिया पद्धति को समाप्त करने के लिए यह 1917 ईस्वी में किए थे। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा इन्हें बिहार में किसके द्वारा बुलाया गया था? तो गांधी जी को बिहार आने का अनुरोध जो है वो राजकुमार शुक्ल ने 1916 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अब वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि गांधी जी प्रथम सत्याग्रह कहाँ पे किए थे? तो यह प्रथम सत्याग्रह जो है दक्षिण अफ्रीका में चलाए थे। आगे देखते हैं जो कि अगला देख लेते हैं दिया है कि भारतीय स्टेट बैंक ने हाल ही में भारत के बाहर कहाँ अपनी नई शाखा खोला? तो यह भारत के बाहर अपनी नई शाखा जो है वह इजराइल में, जो कि यह जो क्वेश्चन है 2008 का क्वेश्चन है, जो कि उस समय जो करंट का क्वेश्चन था यह इजराइल में खोला गया था। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि सबसे अधिक जो विदेशों में अपनी शाखा खोलने वाला कौन सा बैंक है, तो यह जो है भारतीय स्टेट बैंक है। वही भारतीय स्टेट बैंक भारत का सबसे बड़ा व्यवसायिक बैंक है, जिसकी स्थापना कब किया गया था? तो इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 ईस्वी में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि सार्क का सबसे नया सदस्य देश कौन सा है? तो सार्क का सबसे नया सदस्य देश जो बना है वह अफगानिस्तान बना है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि सार्क का पूरा नाम क्या होता है? तो सार्क का पूरा नाम जो होता है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ होता है, जो कि इसका स्थापना कब किया गया था? तो इसकी स्थापना जो है वह 8 दिसंबर 1985 ईस्वी को किया गया था। जो कि इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय जो है काठमांडू में स्थित है। इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है संयुक्त राष्ट्र संघ जो कि यूएनओ का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो यह यूएनओ जो है इसका मुख्यालय जो स्थित जो है न्यूयॉर्क में स्थित है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि ये भी क्वेश्चन पूछ देगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना कब किया गया था? तो इसकी स्थापना जो है 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि आगे देख लेते हैं दिया है शिवाजी को किसने कैद कर लिया था? तो शिवाजी को कैद करने वाले जो थे वह औरंगजेब था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि औरंगजेब ने मई सोलह ईस्वी को जयपुर भवन में कैद कर लिया था, जहां से वे भाग निकले थे। वही क्वेश्चन पूछ देगा कि शिवाजी के द्वारा कौन सा कर चलाया गया था या टैक्स का चलाया गया था? तो यह जो चलाया गया था चौथ नामक, याद रखिएगा क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, चौथ और सरदेशमुखी, दो आप लोग कर का नाम याद रखिएगा, जो कि चौथ और सरदेशमुखी जो नामक कर जो था वो शिवाजी के द्वारा चलाया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं तिरालीस नंबर जो क्वेश्चन दिया है कि महात्मा गांधी कब भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो महात्मा गांधी जो है भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष जो बने थे वह चालीसवां अधिवेशन 1924 ईस्वी में बेलगांव में हुआ था, उसका अध्यक्षता किए थे। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
वही यहाँ दिए 1916, जो कि 1916 इसमें कांग्रेस का अधिवेशन की अध्यक्षता जो था अंबिका चरण मजूमदार द्वारा किया गया था। वही यहाँ दे 1905, जो कि 1905 का अधिवेशन की अध्यक्षता जो है बनारस में गोकुल, गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा किया गया था। वही यहाँ दे 1934, जो कि 1934 ईस्वी का अधिवेशन की अध्यक्षता जो है यह बम्बई में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा, पूछा गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महात्मा गांधी कब बने थे अध्यक्ष, तो यह जो बने थे यह 1924 में बने थे। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया एक बंगाल का विभाजन हुआ था, तो यह बंगाल का विभाजन जो हुआ था यह 1905 ईस्वी में हुआ था। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि बंगाल विभाजन की घोषणा जो है शिमला से उन्नीस जुलाई 1905 ईस्वी को यह कर्जन के द्वारा किया गया था। इसका जो याद रखिएगा यह 1905 में किसके द्वारा, तो यह कर्जन के द्वारा किया गया था, जो कि शिमला घोषणा के तहत किया गया था। वही बंगाल विभाजन लागू कब हुआ था, तो यह जो लागू जो है 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था। वही उन 16 अक्टूबर 1905 को किस दिवस के रूप में मनाया गया था, तो इस दिन राष्ट्रीय शोक दिवस मनाया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया कि राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है, तो राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक जो बुलाया जाता है वह राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि यह संयुक्त अधिवेशन की प्रावधान जो है वह किस अनुच्छेद में किया गया है, तो यह जो किया गया वह अनुच्छेद 108 में किया गया है, जो कि संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता जो होता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा किया जाता है, जो कि इसके बुलावा जो किया जाता है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन एक बार पूछा गया, संयुक्त बैठक जो है किस नियम के तहत या किसके तहत बुलाया जाता है, तो यह जो बुलाया जाता है साधारण विधेयक पर दोनों सदन में गतिरोध होने पर राष्ट्रपति जो होते हैं संयुक्त अधिवेशन की अधिसूचित जारी कर सकते हैं। आगे देखते हैं, दिया है कि एक व्यक्ति ग्राम पंचायत के सदस्य के लिए चुनाव लड़ना चाहता है, उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए, तो उनकी उम्र जो होना चाहिए वो 21 वर्ष या उससे ऊपर होना चाहिए। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगर लोकसभा या विधानसभा का जो सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, तो यह जो होना चाहिए 25 वर्ष होना चाहिए, 25 वर्ष से अधिक होना चाहिए। यहाँ कम से कम दिया गया जो कि कम से कम 25 होना चाहिए या उससे अधिक होना चाहिए। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति या राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, तो यह जो होना चाहिए कम से कम 35 होना चाहिए, 35 से ऊपर होना चाहिए। वही मतदान करने के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, तो मतदान करने के लिए न्यूनतम आयु जो है 18 वर्ष होना चाहिए। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया एक नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ पे स्थित है, तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान जो स्थित जो है वह पटियाला में स्थित है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो दिया है कि जसपाल राणा का नाम निम्नलिखित खेलों में से किस खेल से संबंधित है, तो इनका जो संबंध जो है वह निशानेबाजी से है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि आगे देखते हैं दिया है कि राजा भोज निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित हैं, तो यह राजा भोज जो थे इनका जो संबंध जो था वह परमार वंश से था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि यह राजा भोज जो थे वह कविराज की उपाधि से विभूषित शासक थे।
आगे देखते हैं, दिया है कि दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद को किसने बनवाया था? तो यह मोती मस्जिद जो दिल्ली में जो है उसका निर्माण जो करवाया गया था वो औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि आगरा में जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो आगरा में जो है उसका निर्माण जो है शाहजहां के द्वारा कराया गया था। जो कि वही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि किसके काल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है? तो यह शाहजहां के शासन काल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि वर्ष अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में मेरठ में प्रथम सिपाही विद्रोह को आग किस दिन भड़की थी? तो ये अठारह सौ सत्तावन के जो मेरठ में जो प्रथम सिपाही विद्रोह जो हुआ था, इसका आग जो भड़की थी यह 10 मई को, 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि महात्मा गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे ने निम्नलिखित में से किस तिथि को किया था? तो यह जो किए थे वो 30 जनवरी 1948 ईस्वी को। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछा है कि महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म जो है 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। याद रखिएगा, जो कि यह कहाँ पे हुआ था? तो यह गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पे हुआ था। आगे देखते हैं जो कि क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में राजतंत्र की समाप्ति कर गणतंत्र की स्थापना हुआ है? तो यह जो समाप्ति करके यह जो क्वेश्चन जो पूछा था 2008 में पूछा था, उस समय जो किया गया था वो नेपाल में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि 28 मई 2008 को नेपाल को गणराज्य स्थापित किया गया था। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि यह नेपाल जो है उसमें नया संविधान कब लागू किया गया था? तो नया संविधान जो है 20 सितंबर 2015 को नेपाल में लागू किया गया था। आगे देखते हैं, दिया है कि राज्यसभा का सदस्य नव निर्वाचित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम उम्र कितना होना चाहिए? तो राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम उम्र जो होना चाहिए वह 30 वर्ष होना चाहिए। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि राज्यसभा का गठन जो है वह किस अनुच्छेद में किया गया? तो यह जो किया गया अनुच्छेद 80 में किया गया है। वही राज्यसभा का गठन कब किया गया था? तो इसका गठन जो है 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था। आगे क्वेश्चन एक दिन दिया है कि वर्ष 2010 ईस्वी में आयोजित होने वाले कॉमनवेल्थ गेम जो है इसकी मेजबानी किसके द्वारा किया जाएगा? तो 2010 में जो हुआ था, जो कि यह 2008 में क्वेश्चन पूछा गया था, जो कि यह 2010 में आयोजन जो किया गया था वह भारत के द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा 2022 में राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो यह जो आयोजन जो बर्मिंघम जो कि इंग्लैंड में स्थित है वहां पे किया गया था। इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2008 ईस्वी में रहे ओलंपिक खेलों का आयोजन स्थल है। तो यह 2008 ईस्वी में ओलंपिक खेलों का आयोजन जो स्थल जो है वह चीन में स्थित है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यह कौन से क्रम का था? तो यह 2008 में जो आयोजन जो किया गया था यह उनतीसवें क्रम का था। जो कि वही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि 2021 में किस क्रम का आयोजन किया गया था? तो 2021 में बत्तीसवें ओलंपिक का आयोजन किया गया था, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, जो कि 2020 में आयोजन होना था, जो कि इसका आयोजन जो है कोरोना की वजह से 2021 में आयोजन टोक्यो में किया गया था, जो कि जापान में किया गया था। वही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि तैंतीसवां कहाँ पे किया जाएगा, तो तैंतीसवां जो है 2024 में आयोजन जो है पेरिस फ्रांस में किया गया था। वही चौंतीसवां कहाँ पे किया जाएगा, तो चौंतीसवां जो है यूएसए के लॉस एंजल्स में 2028 में आयोजन किया जाएगा। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है श्वेत क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है, तो यह श्वेत क्रांति का संबंध जो है यह जो है दूध से है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि श्वेत क्रांति को और किस नाम से जाना जाता है, तो श्वेत क्रांति को ही ऑपरेशन फ्लड कहा जाता है, जो कि इसकी शुरुआत कब किया गया था, तो इसकी शुरुआत जो है 1970 ईस्वी में किया गया था। जो कि श्वेत क्रांति के जनक किसे माना जाता है, तो यह जो माना जाता है वर्गीज कुरियन को माना जाता है। आगे देखते हैं, दिया है सतलज, चिनाब और रावी निम्न में से किसकी सहायक नदी है। बताना आपको कि सतलज नदी, चिनाब नदी और रावी नदी जो है वह किसकी सहायक नदी है, तो यह जो सहायक नदी जो है वह सिंधु नदी के है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं 59 नंबर जो दिया है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई के भागीदार द ग्रेट खली का असली नाम क्या है, द ग्रेट खली जो है इनका असली नाम जो है दिलीप सिंह राणा है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं 60 नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, पंडित रविशंकर का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य वादन से रहा है, तो पंडित रविशंकर जो है इनका संबंध जो रहा है वह सितार से रहा है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि निम्नलिखित में से किसे लोकनायक कहा जाता है। बताना आपको लोकनायक के उपनाम से किसे जाना जाता है, तो यह जो जाना जाता है जयप्रकाश नारायण को। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि लोकमान्य के नाम से किसे जाना जाता है, तो लोकमान्य के नाम से बाल गंगाधर तिलक को जाना जाता है। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि लोकहितवादी के नाम से किसे जाना जाता है, तो लोकहितवादी के नाम से गोपाल लहरी देशमुख को जाना जाता है। वही जननायक के नाम से किससे जाना जाता है, तो जननायक के नाम से कर्पूरी ठाकुर को जाना जाता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि बुलंद दरवाजा निम्नलिखित में से कहाँ पे स्थित है, तो यह बुलंद दरवाजा जो स्थित जो है फतेहपुर सीकरी में स्थित है। इस जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यह बुलंद दरवाजा का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था, तो यह बुलंद दरवाजा का निर्माण जो है मुगल सम्राट अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में कराए थे। आगे देखते हैं, दिया है कि एक लंबे अंतराल के बाद भारत एवं बांग्लादेश के बीच कौन सी रेलगाड़ी चलाई गई है, तो यह 2008 में जो क्वेश्चन पूछा गया था, जो कि उस समय लंबे अंतराल के जो बाद जो है भारत और बांग्लादेश के बीच में जो रेलगाड़ी जो चलाई गई थी उसका नाम जो था मैत्री एक्सप्रेस था, जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि भारत और बांग्लादेश के बीच में कुल तीन ट्रेन चलाई गई, जो कि कौन कौन सी, तो ये पहला जो था मैत्री एक्सप्रेस जो था, जो कि कोलकाता और ढाका के बीच चलाया गया था। वही 2017 ईस्वी में दूसरी ट्रेन जो चलाई गई थी, जो कि उसका नाम क्या था, तो उसका नाम जो था वंदन एक्सप्रेस था। वही क्वेश्चन पूछा गया तीसरा कब चलाया गया था, तीसरा जो है एक जून जो 2022 में चलाया गया था, जो कि यह कौन सी ट्रेन थी, तो यह मिताली एक्सप्रेस थी। तो याद रखिएगा तीनों आप लोग नाम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि ये बार बार क्वेश्चन पूछता है। इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया भारत के राष्ट्रपति को पद से कौन हटा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने का जो शक्ति जो होता है यह होता है संसद के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि राष्ट्रपति द्वारा संविधान के प्रावधानों के उल्लंघन पर संसद के किसी सदन द्वारा उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, जो कि परंतु इसके लिए आवश्यक है कि राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले लिखित सूचना दी जाए जिस पर उस सदन के एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर होना चाहिए। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो यह जो लगाया जाता है अनुच्छेद इकसठ के तहत लगाया जाता है, जो कि यह महाभियोग जो होता है यह संसद का अर्ध न्यायिक संस्था की तरह कार्य करती है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि भारत का व्यापारिक संबंध सबसे पहले किस यूरोपीय देश से स्थापित हुआ था? तो यह जो स्थापित जो हुआ था वो पुर्तगाल में। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। पुर्तगाल का स्थापित हुआ था, इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा। तो ये प्रथम पुर्तगाली यात्री भारत आने वाले कौन थे? तो यह जो थे वास्को डिगामा थे, जो कि भारत में वास्को डिगामा जो थे सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत और यूरोप के बीच नए समुद्री मार्ग की खोज किए थे। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है? तो यह वेलिंगटन कप जो है इसका संबंध जो हो जाए उसका हॉकी से है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं दिया है कि पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह जो है वह चंद्रमा है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछा हुआ है एक बार कि चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो चंद्रमा के अध्ययन जो किया जाता है वह सेनोलॉजी के तहत किया जाता है। याद रखिएगा, इसे लिख देते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। इसे कहा जाता है सेनोलॉजी कहा जाता है। ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो डी नंबर हो जाएगा। तो आगे देखते हैं दिया है कि जातक पवित्र ग्रंथ है। तो जातक पवित्र ग्रंथ जो है यह बौद्धों का है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि स्वेज नौ परिवहन नहर भूमध्य सागर को किसके साथ जोड़ता है? तो स्वेज नहर जो है, जो कि नया परिवहन नहर है, यह भूमध्य सागर को यह जो जोड़ता है यह लाल सागर से जोड़ता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ देगा कि स्वेज नहर का निर्माण कब किया गया था? तो स्वेज नहर का निर्माण जो है यह अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया था, जो कि इसका जो है यह अठारह सौ चौवन ईस्वी में निर्माण करने का शुरुआत किया गया था, जो कि इसको पूर्णतः बन के जो यह पूरा जो हुआ था अठारह सौ उनहत्तर में। आगे क्वेश्चन देखते हैं दिया है कि भगवान बुद्ध ने अपने पहले धर्मोपदेश दिए थे। तो भगवान बुद्ध जो थे पहले अपना धर्मोपदेश जो दिए थे वो उत्तर प्रदेश के वह बनारस के सारनाथ में दिए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यह उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो यह जो दिए थे वह दिए थे पाली भाषा में। याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया था। आगे देखते हैं दिया है कि अनुच्छेद 370 ईस्वी का संबंध किस राज्य के विशेष प्रावधान से है? तो यह अनुच्छेद 370 जो है 2008 में क्वेश्चन पूछा गया था, जो कि उस समय यह 370 का प्रावधान जो किया गया था वह जम्मू कश्मीर से था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि यह 2019 में एक अधिनियम लगा के या अनुच्छेद 370 को अंतर्गत सभी प्रकार के विशेष अधिकार को समाप्त कर दिया गया है, क्योंकि इसके तहत अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है दो केंद्र शासित प्रदेश में 31 अक्टूबर 2019 को विभाजित कर दिया गया था। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया एक रजनामा फारसी में अनुवाद था। तो बताना आपको कि रजनामा जो था वह किसका फारसी अनुवाद था? तो यह जो फारसी अनुवाद जो था वो महाभारत का था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। क्योंकि यह किसके द्वारा कराया गया था? तो यह जो कराया गया था वो अकबर के द्वारा करवाया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि वह मुगल सम्राट जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ कौन थे? तो जान लेते हैं, यहाँ दिया मुगल सम्राट के बारे में दिया गया जो क्योंकि ऐसे तीन शासक हुए जिन्होंने दो बार अपना राज्याभिषेक कराया था। तो देख लेते हैं बारी बारी से तीनों को देख लेते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मुगल सम्राट देख लेते हैं कौन थे। तो यह मुगल सम्राट जो थे वह औरंगजेब थे, जो कि यह कब किए थे? तो औरंगजेब पहला राज्याभिषेक जो है इकतीस जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को आगरा में किए थे। याद रखिएगा इन्होंने पहला कहाँ पे किया था? तो यह इकतीस जुलाई या सोलह सौ अंठावन ईस्वी में आगरा, याद रखिएगा। वही दूसरा कब किए थे? तो इन्होंने दू-, दूसरा जो है देवराई के युद्ध में सफल होने पे या 15 मई सोलह सौ उनसठ ईस्वी को इन्होंने औरंगजेब ने दिल्ली में प्रवेश किया और शाहजहां के शानदार महल में जून सोलह सौ उनसठ ईस्वी में दूसरी बार राज्याभिषेक करवाए थे। वही मुगल सम्राट औरंगजेब के बाद दो, दो कौन से शासक थे? तो यह दूसरा जो शासक जो थे वह फिरोज शाह तुगलक थे, जो कि फिरोज शाह तुगलक जो थे उन्होंने ठाटा में पहली बार करवाए थे। वही दूसरी बार जो है दिल्ली में राज्याभिषेक करवाए थे। वही तीसरे शासक कौन थे? तो तीसरे शासक जो थे वह शिवाजी थे, जो कि शिवाजी भी दो बार राज्याभिषेक करवाए थे, जो कि प्रथम बार इन्होंने वैदिक रीति रिवाज से करवाए थे। वही दूसरी बार जो था वह तांत्रिक रीति रिवाज से राज्याभिषेक जो करवाए थे। तो ये तीनों आप लोग जरूर याद रखिए क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार पूछता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया एक अंग्रेजों का सुनहरा फरमान कब प्रदान किया गया था? तो यह अंग्रेजों के द्वारा सुनहरा फरमान जो प्रदान जो किया गया था वह 1632 ईस्वी में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि 1632 ईस्वी में गोलकुंडा के सुल्तान ने अंग्रेजों को एक सुनहरा फरमान जारी किए थे। आगे देखते हैं, दिया है कि पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया था? तो पुर्तगालियों द्वारा जो गोवा पे अधिकार जो किया गया था वो 1510 ईस्वी में। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि क्वेश्चन है कि रेशम किससे उत्पन्न होता है? तो यह रेशम जो उत्पन्न जो होता है वो रेशम के कीड़ों के प्यूपा से होता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि 77 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया है कि मोबाइल सेल फोन के काम करने के लिए निम्न में से कौन सा अति आवश्यक है? तो देख लेते हैं इसमें अति आवश्यक कौन सा हो जाएगा। तो पहले देख काम करने में अनुकूल हैंडसेट, जो कि सही है। अगला देख लेते हैं दिया सेवा प्रदाता नेटवर्क, जो कि ये भी सही है। तो अगला देख सिम कार्ड, जो कि ये भी सही है। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं अठहत्तर नंबर दिया है कि निम्नलिखित में से कौन से पर्सनल कंप्यूटर के कुंजी पटल की कुंजी परंपरागत टाइपराइटरों में उपलब्ध नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा उपलब्ध नहीं है। तो पहले दे टैब जो कि है, अगला दे स्पेस बार जो कि ये भी है, तथा अगला दे एंटर जो कि एंटर जो है वह नहीं है। तो इसमें नहीं वाला ही बताना है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द इंटरनेट कार्य प्रणाली से संबंधित है। तो देख लेते हैं यहाँ दिया है इंटरनेट कार्य प्रणाली से शब्द इसमें कौन सा संबंधित है। तो पहला दे डब्ल्यू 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 जो कि इसमें डब्ल्यू डब्ल्यू सही है, तथा अगला दे एच टी टी पी जो कि ये भी है, तथा अगला दे ईमेल जो कि ये भी है। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि इंटरनेट का आविष्कार कब हुआ था, तो इसका आविष्कार जो है 1960 ईस्वी में हुआ था। आगे देखते हैं जो कि क्वेश्चन है किस रक्त वर्ग के व्यक्ति सर्वदाता यूनिवर्सल डोनर कहलाता है। तो यह यूनिवर्सल डोनर या उसी को सर्वदाता कहा जाता है। यह जो कहा जाता है वो ब्लड ग्रुप ओ को कहा जाता है। इसका जो कि ओ ब्लड ग्रुप वाले जो होते हैं व्यक्ति किसी भी ग्रुप के व्यक्ति को रुधिर दे सकते हैं, खून दे सकते हैं, जो कि इसीलिए इन्हें सर्वदाता ग्रुप कहा जाता है, जो कि इसमें एंटीजन नहीं पाया जाता है। वही क्वेश्चन पूछ रहेगा कि यह दिया गया ए बी, जो कि ए बी कैसे होते हैं, तो ए बी ब्लड ग्रुप के व्यक्ति जो होते हैं किसी भी ग्रुप के रुधिर ले सकते हैं, ब्लड ले सकते हैं, जो कि इसलिए इसे सर्वग्राही कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा, यहाँ सर्वदाता पूछा था तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि क्वेश्चन है, तने की कटाई का प्रयोग निम्नलिखित में से किसे पुनः उगाने के लिए किया जाता है। तो देख लेते हैं, पहला देख कपास, तथा अगला देख केला, तथा अगला देख पटसन, तथा अगला देख गन्ना। तो यह गन्ना के जो है पुनः उगाने के लिए किया जाता है, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं दिया है कि एड्स का पूर्ण रूप क्या होता है। तो एड्स का पूर्ण रूप जो होता है वो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि एड्स जो होता है इसके कौन से विषाणु होते हैं, तो इसके विषाणु जो होते हैं उसे एच आई वी कहा जाता है। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि यह एड्स जो होता है या एच I V virus जो होता है इसकी जांच करने के लिए कौन सा टेस्ट कराया जाता है, तो यह जो कराया जाता है एलिस कराया जाता है। याद रखिए ई एल I A से होता है, एलिसा होता है, जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि दूध के फटने पर कौन सा एसिड उत्पन्न होता है। तो दूध जब फटता है तो इसमें एसिड जो उत्पन्न होता है वह लैक्टिक एसिड होता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि चौरासी नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया गया है। तो यहाँ चौरासी नंबर जो क्वेश्चन दिया है, दिया है कि संतरे किसके प्रबल स्रोत होता है। तो यह संतरा जो प्रबल स्रोत जो होता है यह होता है विटामिन का होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि इसमें कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो खट्टे फल होता है संतरा, इस वजह से इसमें जो विटामिन जो पाया जाता है विटामिन सी पाया जाता है। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि सबसे अधिक जो होता है विटामिन सी किसमें पाया जाता है, तो विटामिन सी सबसे अधिक जो है आंवला में पाया जाता है, क्योंकि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है, तो इसका रासायनिक नाम जो होता है एस्कॉर्बिक एसिड होता है, जो कि इसके कमी से कौन सा रोग होता है, तो इसके कमी से एस्कॉर्बिक नामक रोग होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि इनमें से कौन सा रोग मच्छरों में होने वाला रोग नहीं है। तो देख लेते हैं यहाँ जो दिया गया इसमें से कौन सा रोग जो है जो मच्छरों से होने वाला नहीं है।
तो पहला देव डेंगू बुखार जो कि होता है, अगला मलेरिया जो कि ये भी होता है, तथा अगला देव फाइलेरियसिस जो कि ये भी होता है, तथा अगला देव घेंगा जो कि घेंगा जो है या आयोडीन के कमी से होने वाला रोग है जो कि यह मच्छर के काटने से नहीं होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है पालक के पत्ते किसके प्रबल स्रोत हैं? तो पालक के पत्ते जो स्रोत जो है यह आयरन के हैं। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है? तो सबसे अधिक आयरन जो है वो मेथी में पाया जाता है, क्योंकि आयरन क्या होता है? तो आयरन जो होता है खून में हीमोग्लोबिन का निर्माण करता है। आगे देखते हैं दिया है कि दंत क्षय का कारण क्या होता है? तो दंत क्षय का कारण जो होता है जल में जब फ्लोराइड की मात्रा बढ़ जाती है तो दंत में क्षरण होने लगता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। बैक्टीरिया जनित संक्रमण, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है कि एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? तो यह एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन जो दिया जाता है यह टेटनस के रोकने के लिए दिया जाता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया कि अल्बर्ट आइंस्टीन थे एक प्रसिद्ध, बताना आपको कि अल्बर्ट आइंस्टीन कौन थे? यह जो थे वो भौतिक शास्त्री थे। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि इन्हें नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? तो इन्हें नोबेल पुरस्कार जो है 1921 ईस्वी में दिया गया था। आगे देखते हैं, दिया है कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? यह टेलीफोन का आविष्कार जो किया गया था वो किया गया था अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। वही यहाँ देख गैलीलियो, जो कि गैलीलियो के द्वारा आविष्कार किसका किया गया था? तो यह थर्मोस्कोप का आविष्कार जो है गैलीलियो द्वारा किया गया था। वही यहाँ देख मार्कोनी, जो मार्कोनी जो थे वो रेडियो टेलीग्राफी का आविष्कार जो है मार्कोनी द्वारा किया गया था। वही यहाँ देख थॉमस अल्वा एडिसन, जो कि ये थॉमस अल्वा एडिसन जो है इनके द्वारा विद्युत बल का आविष्कार किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया एक भाप के इंजन का आविष्कार किया गया था। तो भाप का इंजन का आविष्कार जो किया गया था वह जेम्स वाट द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि वही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि डायनेमो का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो डायनेमो का आविष्कार जो है माइकल फेराडे द्वारा किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि संक्षिप्त रूप पी एस एल वी का अर्थ होता है। या पी एस एल वी का अर्थ जो होता है इसका सही जो आंसर हो जाएगा पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। क्योंकि यह क्या होता है? तो पी एस एल वी के द्वारा ध्रुवीय उपग्रहों में अंतरिक्ष में स्थापित किया जाता है। क्योंकि क्वेश्चन ये भी पूछ रहे हैं कि प्रथम और पी एस एल वी द्वारा क्या छोड़ा गया था या कब छोड़ा गया था? तो यह जो छोड़ा गया था उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में सफल प्रक्षेपण इसके द्वारा पी एस एल वी द्वारा किया गया था। आगे क्वेश्चन एक दिया है कि जब किसी माध्यम का ताप बढ़ता है तो उस माध्यम में प्रकाश का वेग क्या हो जाएगा? तो इस माध्यम में प्रकाश का वेग जो हो जाएगा वह अपरिवर्तित रहता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, क्योंकि प्रकाश की चाल जो होता है माध्यम के ताप से स्वतंत्र रहता है। आगे देखते हैं, दिया है कि मुख्यतः निम्न गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार होता है। बताना आपको ग्लोबल वार्मिंग के लिए इसमें से कौन सा गैस जिम्मेदार होता है? तो प्रथम दिया है कार्बन डाइऑक्साइड जो कि जिम्मेदार होता है, तथा अगला दिया कार्बन मोनोऑक्साइड दिया गया तथा नाइट्रस ऑक्साइड दिया गया तथा नाइट्रोजन पैरोक्साइड दिया गया। तो इसमें जो ज्यादा जो होता है वो ग्लोबल वार्मिंग के लिए प्रभावित जो करता है या जिम्मेदार जो होता है वह सी ओ टू होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया एक निम्न में से किस में अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत का उपयोग होता है? तो ये अपरंपरागत ऊर्जा का स्रोत जो होता है यह होता है सौर लालटेन में होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। क्योंकि आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि निम्न यंत्र में विद्युत धारा का मापन करता है। तो निम्न यंत्र में विद्युत धारा का मापन जो किया जाता है वह एमीटर। इसका जो आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो दिया है कि डायनेमो वह यंत्र है जो निम्न को परिवर्तित करता है। तो डायनेमो जो है यंत्र जो है यह जो परिवर्तित जो करता है यह यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में करता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि गैल्वेनीकृत जो कि गैल्वेनाइज जो होता है लोहे चादरों पर निम्न का परत चढ़ी होती है। तो यह जो परत जो चढ़ाया जाता है वह जस्ता का है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि पृथ्वी में उपलब्ध सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा होता है? तो पृथ्वी में सबसे जो कठोरतम पदार्थ जो होता है वह हीरा होता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जो कि हीरा किसका अवरूप होता है? तो हीरा जो होता है कार्बन का अवरूप होता है, उसी को अंग्रेजी में एल्ट्रोट्रॉप कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया एक वॉशिंग वॉशिंग सोडा किसका सामान्य नाम है? तो वॉशिंग सोडा जो सामान्य नाम जो होता है वह सोडियम कार्बोनेट का होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो इसका रासायनिक सूत्र जो होता है N A two C O three into ten H two होता है। ये याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। इसका जो आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि आज इतना ही रखते हैं। इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम या Whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।